इन दोनों मंडियों में प्याज की नई फसल की आवक अच्छी हो रही है, जिसके कारण प्याज के दाम कम बने हुए हैं। थोक में प्याज बेस्ट क्वालिटी 1600 से 1700 रुपये प्रति क्विंटल बिक रहा है, वहीं खेरची भाव 20 रुपये के लगभग है। कृषि विशेषज्ञों के मुताबिक आने वाले दिनों में प्याज के दाम बढ़ने वाले हैं। बताया जा रहा है कि लोकसभा चुनाव का परिणाम आने के बाद प्याज के दाम में एक बार फिर उछाल आएगा। देश के तीन प्रमुख प्याज उत्पादक राज्यों महाराष्ट्र, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश में प्याज उत्पादन में इस वर्ष भारी गिरावट हुई है। सरकार के अनुमानों के अनुसार महाराष्ट्र, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश जैसे प्रमुख उत्पादक राज्यों में कम पैदावार के कारण दुनिया के सबसे बड़े प्याज निर्यातक के उत्पादन में 2023 से 24 में 16 परसेंट की गिरावट आने का अनुमान है। इन राज्यों में प्याज का उत्पादन दो करोड़ चौवन दशमलव सात लाख टन रहने की उम्मीद है। केंद्र सरकार ने इस माह के पहले सप्ताह में प्याज पर लगी निर्यात बंदी को हटा दिया है, लेकिन तब भी किसानों को प्याज का सही दाम नहीं मिल पा रहा है। निर्यात प्रतिबंध हटने के बाद भी प्याज के भाव में उछाल होने की बजाय लगातार गिरावट दर्ज की जा रही है। एक महीने के दौरान दिल्ली में प्याज की कीमत में 10 फीसदी से अधिक की गिरावट दर्ज की गई है, जबकि लखनऊ में लाल प्याज की कीमत 15 फीसदी लुढ़क गई है। प्याज के भाव में लगभग पूरे देश में गिरावट दर्ज हुई। एक्सपोर्ट खुलने से भारत की प्याज ने वैश्विक बाजार में एंट्री मार दी है, जिसके बाद से वैश्विक बाजार में कीमतों 50 फीसदी तक गिर गई हैं और जबकि घरेलू स्तर पर प्याज की कीमतों में 15 फीसदी की गिरावट दर्ज की गई है। रिपोर्ट के अनुसार भारत में एक्सपोर्ट बंदी के दौरान विदेशी खरीदारों ने पाकिस्तान की सस्ती प्याज खरीदकर अपना स्टॉक भर लिया है, जिसके चलते अब वह स्टॉक खत्म होने में 10 दिन का समय अभी और लगेगा। ट्रेडर्स ने उम्मीद जताई है कि जून महीने में प्याज की मांग विदेशी बाजार में बढ़ेगी, जिससे विदेशी खरीदारों से ऑर्डर मिलने की गति में भी तेजी आएगी। इसके बाद ही प्याज की सही कीमतें मिलने की उम्मीद है। वैश्विक बाजार में पर्याप्त उपलब्धता और स्टॉक फुल होने की वर्तमान परिस्थितियों को देखते हुए प्याज निर्यातकों को विदेशी खरीदारों से अब अगले पंद्रह दिनों के बाद ही ऑर्डर मिलने की उम्मीद है। रिपोर्ट के अनुसार प्याज निर्यातकों ने कहा कि मलेशिया, श्रीलंका, ब्रिटेन और संयुक्त अरब अमीरात आदि देशों में प्याज का निर्यात तेजी से बढ़ने वाला है। विदेशी खरीदारों को ये उम्मीद नहीं थी कि भारत सरकार चुनाव खत्म होने से पहले निर्यात प्रतिबंध हटा देगी। विदेशी खरीदारों भारतीय प्याज सस्ती पड़ती है। भारत में निर्यात प्रतिबंध के पहले वैश्विक स्तर पर प्याज की कीमत भारतीय मुद्रा में 170 से 200 रुपये प्रति किलो तक पहुंच गई थी, जो अब कम हुई है। मंदसौर कृषि उपज मंडी में प्याज के दाम कम मिलने से किसान परेशान हैं। प्याज के भाव कम मिलने पर किस प्याज को मंडी में ही छोड़कर चले गए। पिपलोदी गांव के सुदर्शन धाकड़ ने बताया कि प्याज के दाम इतने भी नहीं मिल रहे कि किराया निकल पाए। ऐसे में प्याज को बेचना या ले जाना भी संभव नहीं हो पा रहा। बता दें कि मंडी में प्याज चार से बारह रुपए किलो तक बिक रहे हैं।
वहीं कुछ ढेरों की बोली व्यापारियों ने एक रुपये से भी कम लगाई। अब भीषण गर्मी की वजह से प्याज में नुकसान होने की संभावना है। अब तक ज्यादातर प्याज का स्टॉक पूरा हो चुका है। ऐसे में कच्चे शेड में प्याज के दागी होने का अंदेशा रहता है। महाराष्ट्र के धुले से आई आवक में भी दागी प्याज ज्यादा देखने को मिला। मंगलवार को प्याज के भाव में नरमी देखी गई। फिलहाल दागी माल की आवक ज्यादा और अच्छे माल की आवक कम हो गई है। कृषि विभाग द्वारा जारी किए गए आंकड़ों के अनुसार महाराष्ट्र में प्याज की उपज अच्छी मिली है। आने वाले दिनों में अगर प्याज में तेजी बनी तो महाराष्ट्र तरफ से मध्य प्रदेश में प्याज पहुंचने लगेगा। महाराष्ट्र में प्याज उत्पादक किसान को इस समय चौदह से पंद्रह रुपए किलो के भाव मिल रहे हैं। निर्यात से महाराष्ट्र वालों को उचित दाम मिल रहे हैं। व्यापारियों के मुताबिक आने वाले दिनों में प्याज के भाव में ज्यादा बढ़ोतरी होने की संभावना कम ही है। प्याज के अधिकतम भाव 25 रुपए प्रति किलो से कम रहने की संभावना है। हालांकि कृषि जानकारों के एक तबके का मानना है कि सितंबर 2024 के पहले प्याज के भाव 3500 रुपए प्रति क्विंटल तक हो जाएंगे। यही कारण है कि इन दिनों बेस्ट सुपर प्याज की आवक नाममात्र की ही हो रही है। इधर साल भर का टिकाऊ प्याज इन दिनों में ही आता है। ऐसे में लोकल खाने वालों की खरीदी भी बढ़ने के आसार हैं। किसानों को आगामी दिनों में अच्छी तेजी की संभावना लग रही है। ऐसे में प्याज को होल्ड किए जाने की खबर है। निर्यात प्रतिबंध हटाने एवं प्याज का उत्पादन कम रहने से खरीफ सीजन में प्याज की फसल आने के पहले भाव बढ़ने की आशंका के चलते सरकार अभी से सतर्क हो गई है। सरकार इस साल एक लाख टन का बफर स्टॉक बनाने के लिए प्याज के रेडिएशन प्रोसेसिंग को महत्वपूर्ण रूप से बढ़ाने की योजना बना रही है। इस कदम का मकसद राजनीतिक रूप से संवेदनशील माने जाने वाले प्याज की कमी और कीमतों में बढ़ोतरी को रोकना है। उपभोक्ता मामलों के मंत्रालय में सचिव निधि खरे ने कहा कि जमाखोरी को हतोत्साहित करने और अक्सर आपूर्ति में व्यवधान से उत्पन्न होने वाली कीमतों में अस्थिरता को रोकने के लिए सरकार प्याज के शेल्फ लाइफ को बढ़ाने के लिए बड़े पैमाने पर रेडिएशन टेक्नोलॉजी का उपयोग करने की योजना बना रही है। खरे ने कहा, हम उपभोग क्षेत्रों के आसपास 50 रेडिएशन सेंटर्स की पहचान कर रहे हैं। अगर हम सफल होते हैं तो इस साल एक लाख टन तक रेडिएशन प्रोसेस्ड प्याज का भंडारण कर पाएंगे। मंत्रालय ने सरकारी एजेंसियों नेफेड और एनसीसीएफ से, जो इस साल बफर स्टॉक बनाने के लिए पाँच लाख टन प्याज खरीद रहे हैं, सोनीपत, थाने, नासिक और मुंबई जैसे प्रमुख खपत केंद्रों के आसपास रेडिएशन सुविधाओं की खोज करने को कहा है। पिछले साल महाराष्ट्र के उत्पादक क्षेत्र के पास 1200 टन के छोटे पैमाने पर रेडिएशन प्रोसेसिंग की कोशिश की गई थी। Bureau report, Market Times TV.